इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है. हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते. किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले. अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते ह और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। Tema beta 50 tablet ER एक दवा है जिसका इस्तेमाल उच्च रक्चाप के इलाज के लिए किया जाता है। Blood pressure को कम करके यह भविश्य के दिल के दौरे और stroke को रोकने में मदद करता है। इस दवा के साथ प्रारंभिक इलाज करने से दिल के दौरे के रोगियों में जीवित रहने की संभावना में सुधार होता है। Blood में दवा का उच्चित लेवल बनाए रखने के लिए टैमा बीटा 50 टैबलेट ER को प्रती एक दिन एक निश्चित समय पर भूजन के साथ लेने की सलाह दी जाती है। डौक्टर इसे जब तक लेने की सलाह देते हैं तब तक इसे लेते रहें। भले ही आपको ठीक लगे तो भी इस दवा को अपने आपसे बंद न करें क्यूंकि उच्च बलड प्रेश के अकसर कोई लक्षन नहीं होते हैं। अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपकी स्थिती बिगर सकती है। नियमित व्यायाम के साथ सक्रिय रखना, अपने वजन को कम करना और स्वस्थ डाइट खाना आपके बलड प्रेश को नियंतरत करने में भी मदद करेगा। इस दवा को लेने के दौरान अपने डॉक्टर की सलाह का पालन करें। इस दवा के कुछ सामाने साइड इफेक्ट में सिर्ध दर्द, कमजोरी, चक्कर आना, बलड प्रेश घर जाना और खून में पोटेशियम लेवल बढ़ जाना शामिल हैं। इस दवा को लेते समय पोटेशियम से भरपूर भोजन और सप्लीमेंट से परहेज रखने की सलाह दी जाती है। विडियो को यह दवा लेने से पहले डॉक्टर से भी सलाह लेनी चाहिए। अपने द्वारा ली जाने वाली सभी दवाओं के बारे में अपने डॉक्टर को भी बताएं विशेश रूप से जिनका इस्तेमाल हाई बलड प्रेशा या हिरदय के इलाज के लिए किया जाता है। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद।